आज हम एंशिएंट हिस्ट्री के टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके एग्जाम्स वेरियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं। इस क्रम में हम पहला क्वेश्चन देखेंगे। जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि किस हड़प्पा कालीन स्थल से टकसाल गृह के साक्ष्य मिले हैं? तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मांडी ये प्लेस पड़ता है मुजफ्फरनगर, यूपी का डिस्ट्रिक्ट है मुजफ्फरनगर, वहाँ पर देखने को मिलता है मांडी नामक प्लेस जो रिसेंट में ही खोजा गया है, जहाँ पे टकसाल गृह के साक्ष्य यानी एविडेंसेस प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा सभ्यता के बाद स्थल है, मतलब हड़प्पा सभ्यता के बाद के स्थल हैं, मतलब बाद में इनको जो है जो है खोजा गया है हड़प्पा स्थल के बाद में। तो निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा सभ्यता के बाद के हैं? तो इसमें हड़प्पा सिविलाइजेशन के बाद वाले जो हैं वो रजादी है और रंगपुर है। बोथ देखिए दोनों आपके ऑप्शन सही होंगे, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। किसने हड़प्पा सभ्यता में हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को सिंधु सभ्यता की जुड़वा राजधानी कहा है? पिगट महोदय ने ऐसा कहा है। फिर लिखा हुआ है मोहनजोदड़ो का उपनाम मृतकों का टीला है, तो ये मोहनजोदड़ो का नाम है उपनाम मृतकों का टीला। और किस भाषा का शब्द है? सिंधी भाषा का शब्द है मोहनजोदाड़ो, इसका मतलब होता है मृतकों का टीला। फिर लिखा हुआ है मलेरिया का प्राचीनतम साक्ष्य मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। हड़प्पा के किस स्थान से अंत्येष्टि संस्कार की विधियों का पता चलता है? कालीबंगा से पता चलता है। कालीबंगा आपका बेसिकली इसका मतलब होता है ब्लैक बैंगल्स होते हैं, ब्लैक बैंगल्स बोलते हैं इनको, मतलब काले रंग की जो चूड़ियाँ होती हैं उनका इसका अर्थ होता है। और ये राजस्थान में आपको मिलेगा देखने को, राजस्थान में इसका प्लेस है, राजस्थान में देखने को मिलेगा। तो राजस्थान में प्लेस है कालीबंगा, और कालीबंगा में जो है आपको देखने को मिलेंगे क्या, बेसिकली अंत्येष्टि संस्कार, है ना, फ्यूनरल वाले जो कॉन्सेप्ट है। किस हड़प्पाकालीन स्थल से पैमाना स्केल प्राप्त हुआ है? तो ये लोथल से प्राप्त हुआ है। और याद रखिएगा ये हाथी दांत का बना हुआ पैमाना है, 1.6 mm का है, सबसे छोटा पैमाना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है किस हड़प्पाकालीन स्थल से वक्राकार ईंटें मिली हैं? चौहदड़ों से मिली हैं। आज़ादी के बाद सर्वप्रथम किन स्थलों का उत्खनन हुआ? तो रोपड़ का हुआ। और निम्नलिखित में से कौन से नगर को जो कच्ची ईंटों से बने थे वो आपका रंगपुर था, याद रखिएगा। इस तरीके से हमने 10 क्वेश्चन डिस्कस किया, आई होप आपको समझ में आया होगा। Okay bye.